हेलो एव्यूवान वेल्कम टो माई चैनल को कोई चेया में चेया आज आपके लिए लाए हूं क्रिप्सी टेस्टी जूसी इंस्टाइंग जलेबी के रसी यहां फ्रेंग जब भी ओकेज़ या फिस्टिवल होता है तब भी हम घर में मिठा बनाते हैं लेकिन इजो इंस्टा जलेबी आपको जब भी मूर्वों मिता खाने की तब भी आप इजी ली घर में बना सकते हैं वह भी गहंटाई है वह चली स्टार्ट करते हैं इंस्टान्जलेबी की रसीपी इंस्टांट जलेबी बनाने के लिए पहले बैटर बनाएंगे बैटर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर वन कप मेदा लिए हूँ मैं देखो मैंने अच्छे से चान लिए हूँ अभी मैं देखो पाउल में डाल देंगे वन टीस्पून देसी घी डालेंगे देशी खी डाल के अच्छह से मिला लेंगे में देखो गी डालने से जेलेवी क्रिप्स और करारी बनती है अच्छछ से मिलाने के पा Athlete के पार उसमें 1-4th कप खटा दही डालेंगे जेलेवी के लिए खटा दही बहुती जरूरी होती है अगर आपका दही खटा नहीं है तो उसमें वन टेबल स्पून विनेगार डाली है और अच्छे से मिला लेंगे मैं देखो मैं यहाँ पर गुनगुना पानी थोड़ा थोड़ा डाल के बैटर को बनाऊंगी गुनगुना पानी डालने से बैटर में अच्छे से फर्मार्टेशन हो जाएगी तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे सा एक स्मूध बैटर बनाएंगे बैटर को हमें ज्यादा थिक नहीं बनाना है या लिकुड नहीं बनाना है और बैटर को आप अच्छे से मिलाईए ताकि उसमें हबा भर जाए और हमारा बैटर अच्छे से फर्माटेशन हो जाए देखे इस तरह से हमें बैटर को फ्लोइंग कंसेटेंसे में चाहिए अब यह हमारा बैटर अच्छे से बन गई है और उसको आदे घंटे के लिए कबर करके साइड में रख देंगे चली अब जलीबी के लिए चासनी बनाएंगे चासनी बनाने के लिए मैं यहाँ पर दो कप चीनी ले रही हूँ मैं यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा चासनी बना रही हूँ और दो कप चीनी में दो कप पानी ले रही हूँ सेम फॉंटिटी में ले रही हूँ चीनी और पानी को क्योंकि अगर चासनी जादी बनेगी तो जलीबी अच्छे से डूबेगी चासनी में तो आप जब भी भी जले भी बनाईए तो चास्नी थोड़ा ज़्यादा बनाईए और अच्छे से मिला लेंगे जब चास्नी में अच्छे से बॉल आ जाएगी उसमें थोड़ा सा लेमन जूस डालेंगे लेमन जूस डालके अच्छे से बॉल करेंगे चास्नी को मैं यहां पर 4-5 इलाइची को क्रोस करके डाल रही हूं फ्लेवर के लिए थोड़ी सी केसर केसर डाल के अच्छी से बॉइल करेंगे और यहां पर मैं और इंज फूड कलर थोड़ा डाल रही हूं चासनी में अगर आपको जो भी कलर पसंद हो आप डाल सकते हैं जिसे पीला कलर भी अगर पसंद हो तो पीला भी डाल सकते हैं और अच्छी से बॉइल करेंगे चासनी को तो आपको हमें एक तार जिसी नहीं बनानी है जिससे हाथों में चिप चिपा लगे उस टाइप के चासनी हमें बनाना है तो देखिए इस तरह से तो अभी हमारा चासनी रेडी होगी है तो जागा ग्यास को बंद कर देते हैं और चासनी को साइड में रख देंगे चलिए अभी बैटर को चेक कर लेते हैं देखिए बैटर को उपर कैसे बबल जैसा हो गई है इसका मतलब हमारा बैटर अच्छे से फॉर्माटेशन हो गई है तो अभी अच्छे से मिक्स करेंगे एक और दो मिनिट के लिए आप बैटर के जितना मिक्स करेंगे उतना अच्छे से फॉर्माटेशन होगा तब ही यहां पर हाप टी स्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे मेनी वन कप मैदे में हाप टी स्पून बेकिंग पाउडर ले रहे हूं पाउडर डालके अच्छे से मिला लेंगे वन पीच औरेंज फूड कलर डालेंगे कलर डालके फिर से एक बार मिला लेंगे अभी हमारा बैटर रेडी हो गई है मैं यहाँ पर एक कैचप बाटल यूज करी हूँ मार्केट में इजीली मिल जाती है और इसमें आसानी होती है जलेपी बनाने के लिए तो चलिए सारे बैटर को अभी बाटल में डाल देंगे देखिए फ्रेंग यहाँ बाटल पूरा फूल हो गया है अगर आप वन कप मेदे ले रहे हो तो उसमें पूरा बटल फूल हो जाती है और इसमें आप जलेबी बनाएंगे देखिए कितना इजी होता है केचप बोटल में जलेबी बनाना और हमारा जलेबी जैसे ऑईल के अंदर जा रही है तूरन ऊपर आ जाती है इसका मतलब हमारा बैटर अच्छे से फॉर्माटेशन हुआ है तो जलेबी को भी एक मिनिट के लिए अच्छ नहीं बने है और जलेबी को एक मिनिट अच्छे से फ्राइए करने के बाद अभी निकाल देंगे जलेवी को देखिए कितना अच्छी बनी यह दोनों साइट में अच्छे से पुलिए जलेवी को थैती सकिंद के लिए चासनी में डालेंगे और चासनी थोड़ी गरम होनी चाहिए ताकि चासनी अच्छे से जलेबी के अंदर आ जाए जली अभी निकाल देते हैं जलेबी को चासनी से देखिए हमारा जूसीली जलेबी बनके रेड़ी हो गई है इसको अभी प्लेट में निकाल देंगे फिर से आपको एक बार जलेबी बना के दिखाते हूं फ्रेट्स जलेबी बनाना इजी है लेकिन उसका जो ट्रिक है अगर आप एक बार सीख लो जैसे उसका बैटर है और सुगर सिरफ है अगर आप अच्छे से जान लोगे तो आपको इजी लेगेगा जलेबी बनाना तो दे देखिए किस तरह से हमारा जलेवी बनिये चप्टी नहीं बनिये और दोनों साइड में अच्छे से फूलिये तो अभी उसको निकाल देंगे जलेवी को 30 सकिंड के लिए चासनी में डालेंगे ताकि चासनी अच्छे से जलेवी के अंदर आ जाए देखिए अभी हमारा टेस्टी जूसी जलेवी बन के रेडी होगी है तो चलिए एक बार आपको दिखाते हूं कितना क्रिप्सी बनी है देखिए फ्रेंड उसको अभी आपको तोरक दिखा रहे हूं उसके अंदर कितना अच्छे से चासनी अंदर तक गई है देखिए तो लीजिए फ्रेंड अभी हमारा गर्मा गरम जूसी ली इंस्टांट जलेवी बन के रेडी होगे है तो फ्रेंड आपको कैसी मेंगी मेरी इंस्टांट जलेवी के रेसिपी आप भी ट्राइ कीजी गोल गोल जूसीली जलेवी को अगर रेसिपी अच्छे लगी तो लाइप कीजिए शेयर कीजिए सस्ट्राइब कीजिए डोंट फोर्गोट टू क्लिक अब लाइकन अगर आप मेरी चैनल को सब्स्राइब करना चाहते हैं तो क्लिक आण माई फोटो सब्स्राइब माई चानल कूकूई जैया झाल